बिल्कुल भी आसान नहीं था मुगल शासक औरंगज़ेब के साम्राज्य में 300 किलोमीटर अंदर घुसकर सूरत को लूटना, लेकिन इस असंभव कार्य को संभव किया शिवाजी महाराज ने। हम बात करेंगे कि किस प्रकार से जनवरी सन सोलह ईस्वी में शिवाजी महाराज औरंगज़ेब के साम्राज्य में 300 किलोमीटर, लगभग 300 किलोमीटर अंदर तक घुस गए और सूरत को लूटकर वापस आ गए राजगढ़ तक। हम ये भी बात करेंगे इस अभियान की किस प्रकार से पूरी व्यूहरचना बनाई गई, गुप्तचर के लिए किसको भेजा गया ताकि इनपुट कलेक्ट किए जा सकें, जब शिवाजी महाराज सूरत पहुंचे तो वहां उन पर किस प्रकार से जानलेवा हमला किया गया, और सूरत को जब लूटा गया तो वहां की स्थिति के संबंध में, आंखों देखी स्थिति के संबंध में एक अंग्रेज व्यक्ति के द्वारा क्या लिखा गया है। इसके अलावा जब शिवाजी महाराज सूरत को लूटकर वापस आए राजगढ़, तो सूरत की लूट के संबंध में उन्होंने क्या कहा, इस संपूर्ण विषय पर हम बात करेंगे। इस वीडियो के जो मेन सोर्सेज हैं वो एक तो है बाबा पुरंदरे की किताब राजा शिव छत्रपति, इसके अलावा सर जदुनाथ सरकार की किताब शिवाजी एंड हिज टाइम्स। इन दोनों के आधार पर और इसमें और भी बहुत सारे जो सोर्सेज हैं उनके आधार पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं। अब विषय को आगे बढ़ाने से पहले एक बार सूरत की उस समय की राजनीतिक, भौगोलिक और व्यापारिक स्थिति के संबंध में समझ लेते हैं। सूरत जो वर्तमान में भारत के गुजरात राज्य में आता है, आज भी प्रमुख भारत के व्यापारिक केंद्रों में से एक है और उस समय औरंगज़ेब के समय मुगल साम्राज्य का प्रमुख व्यापारिक केंद्र हुआ करता था। यहां पर बंदरगाह था। उस बंदरगाह से भले अंग्रेज हों, डच हों, फ्रांसीसी हों या अरब हों, ये लोग अपना माल भेजा करते थे, आयात किया करते थे, निर्यात किया करते थे और इसके बदले इन पर एक टैक्स लगाया जाता था जिसको चुंगी कर कहा जाता था और इस चुंगी कर के माध्यम से औरंगज़ेब को करोड़ों का रेवेन्यू प्राप्त होता था। इसके अलावा यहां पर मंडियां भी बनी हुई थी, वहां से भी रेवेन्यू आता था। इसके अलावा अलग अलग गोदाम भी बने हुए थे, तो इन सबसे कुल मिलाकर करोड़ों का रेवेन्यू आता था और इसीलिए यहां ढेर सारा पैसा था। पैसा ज्यादातर किस रूप में था? सोने, चांदी, हीरे, जवाहरात, इस फॉर्म में था, इस रूप में था। इसीलिए शिवाजी महाराज ने पैसे की प्राप्ति के लिए सूरत को चुना। अब क्यों चुना? तो जैसा शिवाजी महाराज ने जब सूरत को लूट कर वो वापस राजगढ़ पहुंचे, तो राजगढ़ पहुंचने के बाद उन्होंने सूरत की लूट के संबंध में कहा और इस बात को सर जदुनाथ सरकार ने अपनी किताब शिवाजी एंड हिज टाइम्स में पेज नंबर 76 पर लिखा है। जो उन्होंने लिखा है उसको लगभग उसी रूप में बताता हूं।
शिवाजी महाराज ने यह कहा कि सूरत को इसलिए लूटा गया क्योंकि हमें औरंगज़ेब से बदला लेना था। औरंगज़ेब ने हमारे मुल्क को लूटा, यहां पर बेहिसाब हत्याएं की और इन सब के बदले के कारण, इन सब का बदला लेने के लिए ही सूरत को लूटा गया है। अब मुल्क का मतलब उस समय पूरा भारत देश नहीं, मुल्क का मतलब वो दक्षिण का क्षेत्र जो मराठों के अधिकार में था, जिसको औरंगज़ेब के द्वारा लूटा गया था और बेहिसाब वहां पर कत्ल किए गए थे। तो शिवाजी महाराज ने जैसा कहा वो मैंने आपको बताया। इसके अलावा हमको एक कारण और भी समझ में आता है कि शिवाजी महाराज को अपने राज्य का विस्तार करना था। राज्य के विस्तार के लिए बड़ी सेना चाहिए, बड़ी फौज चाहिए, फौज रखने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। अब पैसा कहां से मिलेगा? पैसा मिलेगा सूरत से, क्योंकि सूरत में बहुत सारा पैसा रखा हुआ है, इसीलिए सूरत को चुना गया। अब सूरत को लूटना इतना आसान तो नहीं था जितना शाहिस्ता खां की उंगलियां काटना। हालांकि यह भी आसान काम नहीं था, क्योंकि वहां पर सत्तर हजार से एक लाख तक की मुगल फौजें तैनात थी। उसके बावजूद शिवाजी महाराज पुणे के उस लाल महल में घुसकर शाहिस्ता खां की उंगलियां काट कर आ गए थे। तो काम तो चुनौतीपूर्ण था वो भी, और उसकी तुलना में यह काम और ज्यादा चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि यहां पर तो उनको 300 किलोमीटर अंदर जाना था। जैसे आप यूं समझ लीजिए कि आज पाकिस्तान के अंदर 300 किलोमीटर अंदर घुसकर आप वहां जाओ और फिर लूट कर आ जाओ। अब वहां की सेना छोड़ेगी थोड़ी, तो इसी प्रकार से जो अलग अलग सेनाएं तैनात थी मुगल साम्राज्य में, वो भी इनको नहीं छोड़ने वाली थी। तो इसलिए काम तो चुनौतीपूर्ण था। हालांकि वहां पर सूरत में इतनी सेना तैनात नहीं थी, उसका एक कारण था। उसका कारण था वहां के सूबेदार इनायत खां की भ्रष्टाचारी। दरअसल सूरत का जो सूबेदार था, मुगल सूबेदार, वो था इनायत खां। और इनायत खां ने सूरत में पांच हजार की सेना की तैनाती दिखाई हुई थी। तो औरंगज़ेब से वो पांच हजार सैनिकों का वेतन तो उठाता था, लेकिन दरअसल वहां पर हजार ही सैनिक तैनात किए हुए थे। बाकी के जो चार हजार सैनिक थे उनकी तनख्वाह वो अपने पेट में डकार जाता था। तो दिखा तो पांच हजार सैनिक रखे थे, उनकी तनख्वाह भी उठाता था, लेकिन हजार सैनिक ही रख रखे थे, उनको वेतन देता था और बाकी चार हजार का जो वेतन है वो अपनी जेब में रख लेता था। तो इन सब का फायदा शिवाजी महाराज को मिलना ही मिलना था। अब वहां पर पहुंचना है, सूरत में कहां आक्रमण करना है, कहां नहीं करना, किनको छोड़ना है, किनको मारना है, तो इस सब की जानकारी तो चाहिए थी। इसके लिए इनपुट चाहिए था, डाटा चाहिए था। अब इनपुट इनपुट प्राप्त करने के लिए शिवाजी महाराज ने अपने एक गुप्तचर को भेजा और उसका नाम था बहिर्दी नाइक। बहिर्दी नाइक को भेजा गया। अक्टूबर नवंबर अक्टूबर या नवंबर का महीना था, वर्ष सोलह ईस्वी में। तो अक्टूबर या नवंबर में भेजा गया बहिर्दी नाइक को। बहिर्दी नाइक सूरत में गया, उसने वहां 15-20 दिन तक पूरा निरीक्षण किया, कौन कौन से रास्ते हैं, कौन कौन से मुख्य यहां के व्यापारी हैं, कहां कहां पर यहां खजाना छुपा हुआ है, कितनी कितनी सेना की तैनाती है, कहां सेना की तैनाती ज्यादा है, कहां पर कम है। ये सारे इनपुट प्राप्त करने के बाद बहिर्दी नाइक वापस आया और उसने शिवाजी महाराज को पूरा वहां का खाका बता दिया।
अब सोचिए कितने गजब के गुप्तचर होते होंगे कि सारा सब अपने दिमाग में है और जिस रूप में उसको देखा उसी रूप में सामने वाले को समझाना बहुत मुश्किल काम होता है, कहने में इजी लगता है। तो ये सारे इनपुट लिए। इसके बाद मराठा सैनिकों ने शिवाजी महाराज के नेतृत्व में 5 दिसंबर सोलह ईस्वी को राजगढ़ से सूरत के लिए प्रस्थान किया, जैसा बाबा पुरंदरे की किताब में ये तारीख दी हुई है। अब ये लोग चले किस मार्ग से होते हुए, त्र्यंबकेश्वर, त्र्यंबकेश्वर के आगे कोलवण और फिर उसके बाद इनको सूरत जाना था। तो ये सेना दिन में तो पहाड़ों में छुपकर आराम करती, रेस्ट करती, और रात्रि में जितनी ज्यादा से ज्यादा दूरी तय करनी होती उतनी दूरी ये तय कर लेते हैं। तो देखो आप सोचिए, विचार करिए एक बार, 5 दिसंबर सोलह को इन्होंने प्रस्थान किया और 5 जनवरी या 6 जनवरी सोलह ईस्वी को ये सूरत पहुंच चुके थे। मतलब मात्र 10 दिनों में ये लोग सूरत पहुंच गए थे। अब वहां पहुंचने से पहले भी इन्होंने रास्ते में कुछ अफवाह फैलाई, क्योंकि ऐसा तो है नहीं इनके लिए मार्ग पूरा खुला हुआ है, मुगल गुप्तचर भी तो होते ही है ना। तो ये अफवाह फैलाई गई कि मराठा सैनिक जो हैं वो औरंगाबाद की ओर आ रहे हैं आक्रमण करने के लिए, और औरंगाबाद का जो सूबेदार था वो था औरंगज़ेब का पुत्र शहजादा मुअज्जम। मुअज्जम जो आगे चलकर बहादुर शाह के नाम से मुगल शासक बना था। तो मुअज्जम ने वहां अपनी पूरी सेना तैयार कर ली कि वो आएंगे और उनको यहां पर मारा जाएगा मराठों को। लेकिन वो बैठा ही रहा इंतजार में, ये केवल अफवाह फैलाकर, और ये इनको तो कहां जाना था, सूरत जाना था भाई, औरंगज़ेब वहां औरंगाबाद में जाकर क्या करते, वहां तो कुछ है ही नहीं ना लेने के लिए। तो केवल अफवाह फैलाकर शहजादा मुअज्जम वहां पर तैयार बैठा है और ये लोग सूरत की ओर चल दिए। अब सूरत में जब ये पहुंचे 5 या 6 जनवरी सोलह ईस्वी को, तो वहां सूरत से लगभग 5 से 6 किलोमीटर की दूरी पर एक स्थान था जिसका नाम है उधना। उधना स्थान पर ये पहुंचे, वहां पर शिवाजी महाराज ने अपना कैंप लगाया। और जब ये वहां पहुंचे और सूरत में जब ये खबर फैली तो वहां पर भगदड़ सी मच गई। वहां के व्यापारी इनायत खां के पास पहुंचे और उन्होंने कहा कि भाई शिवाजी महाराज आ गए हैं यहां पर और बड़ी संख्या में मराठा सैनिक हैं, तो आप कुछ करो। तो इनायत खां हंसने लग गया और उसने कहा यह कोई मजाक की बात है कि 300 350 किलोमीटर चलकर यहां सूरत पहुंचना, सूरत को लूट लूटने के लिए यहां चले आना कोई मजाक की बात है। तो इनायत खां को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब उसने सूरत की भगदड़ देखी और उसके पास में जब ये गुप्तचरों का समाचार पहुंचा कि हां भैया आंखें खोलो, ये सच्चाई है कि यहां पर मराठा सैनिक आ चुके हैं, तो फिर उसको समझ में आया कि हां ये आ गए हैं। अब शिवाजी महाराज ने सूरत को लूटने से पहले इनायत खां को एक अंतिम अवसर दिया। उन्होंने अपना एक दूत भेजा, दूत के माध्यम से यह कहलवाया कि हमारी कुछ शर्तें हैं, आप हमारे समक्ष उपस्थित हो जाओ, आपके साथ साथ आपके नगर के जो प्रमुख व्यापारी हैं जैसे हाजी बेग हो गए, इसके अलावा हाजी कासिम हो गए, इसके अलावा शहीद बेग हो गया, अब्दुल जफर हो गया और बहिर्दी बोहरा, ये वहां के प्रमुख व्यापारी थे, बहुत पैसा था। जैसे बहिर्दी बोहरा के घर में तो जैसा गुप्तचर ने बताया शिवाजी महाराज को कि छह सात पीपे हीरे जवाहरात के, हीरों के भरे हुए पड़े हुए हैं, बहुत कीमत होती थी उस समय। उनकी आय बताई गई थी बहिर्दी बोहरा की इनकम 80 लाख रुपए, उस समय बहुत बड़ा रेवेन्यू होता था, यानी आज के अरबों आप मान सकते हो, अरबों या खरबों आप मान सकते हो। इसके अलावा जो अब्दुल फजल जो सॉरी अब्दुल जफर जो था, अब्दुल जफर के 19 जहाज थे, पूरे लदे हुए, सामान से लदे हुए 19 जहाज, और बाकियों के पास भी बहुत सारा पैसा था। तो शिवाजी महाराज ने अपना दूत इनायत खां के पास भेजा और ये कहा कि हमारी कुछ शर्तें हैं, तुम और तुम्हारे जो प्रमुख व्यापारी हैं नगर के वो हमारे सामने उपस्थित हो जाओ और हमारी जो फिरौती की रकम है वो हमको दे दो, हम लेकर चले जाएंगे, नगर को नहीं लूटा जाएगा। लेकिन अगर हमारी बातें नहीं मानी गई तो आगे जो भी होगा इस शहर में उस संपूर्ण की जिम्मेदारी तुम्हारी होगी। इनायत खान ने उस दूत को कोई महत्व नहीं दिया और वो दूत वापस आ गया। इसके बाद शिवाजी महाराज ने सूरत को लूटने के आदेश दे दिए और ये थी सूरत की पहली लूट जो शिवाजी महाराज के द्वारा की गई थी। सूरत को लूटा गया, जला दिया गया, लगभग 50 से 60% घरों को जला दिया गया। हालांकि कुछ लोगों को, कुछ व्यापारियों को छोड़ा भी गया जिनकी छवि अच्छी थी, जो अच्छे कार्य करते थे। जैसा बाबा पुरंदरे ने अपनी किताब में लिखा है कि एक डच व्यापारी जिसकी एक अच्छी इमेज थी, जो लोगों की सहायता करता था, बिना जात पात बिना धर्म देखे हुए, उसको नहीं लूटा गया, उसके घर को नहीं तोड़ा गया। इसके अलावा और भी बहुत सारे व्यापारी थे जिनको नहीं मारा गया, नहीं लूटा गया। यहां पर मराठा सैनिकों का उद्देश्य था सूरत को लूटना, तो वहां सूरत को लूटा गया, घरों को तोड़कर खोदकर जितना खजाना था सेलेक्टेड जगह वो वहां से निकाला गया और घरों में आग लगा दी गई। उस समय की स्थिति के संबंध में एक अंग्रेज व्यक्ति के द्वारा लिखा गया और सर जदुनाथ सरकार ने उसकी बात को कोट किया है कि जब सूरत में आग लगाई गई थी तो रात का समय था, लेकिन मानो ऐसा लग रहा था जैसे दिन हो गया हो। सारे घर जल रहे थे, सारे नहीं लगभग 50-60%, तो इतना उजाला, इतनी रोशनी हो गई थी कि वहां पर रात का समय ऐसा लग रहा था कि मान लो दिन हो गया हो, और दिन का जो समय था वो रात के समान हो गया था। क्यों? कि आग लगने की वजह से जितना भी धुआं उठ रहा था वो सारा ऊपर इकट्ठा हो गया था और दिन में सूरज की रोशनी धरती की सतह तक पहुंच ही नहीं रही थी, जिसके कारण दिन का जो समय है वो रात के समान हो गया था। अब जब इनायत खां, इनायत खां कहां बैठा हुआ है भैया? इनायत खां अपने किले में बैठा हुआ है और इनायत खां ने किला कर रखा है बंद, और किले को बंद करने से पहले जो जो प्रमुख व्यापारी इनायत खां के पास पहुंचे थे, जिन्होंने इनायत खां को रिश्वत दे दी, पैसा दे दिया, उनको तो इनायत खां ने अपने पास अंदर रख लिया और बाकियों को बाहर रहने दिया। यानी जिसने रिश्वत दी वो दुर्ग के अंदर और जिसने रिश्वत नहीं दी, जिसने पैसा नहीं दिया, वो दुर्ग के बाहर। लेकिन अब जब सूरत लूट रहा था तो इनायत खां ने अपना एक दूत शिवाजी महाराज के पास कैंप में, उधना गांव में जहां उनका कैंप लगा हुआ था, वहां पर भेजा। और दूत ने महाराज के पास में पहुंचकर यह कहा कि हमारी कुछ शर्तें हैं, इन शर्तों के हिसाब से हम आपसे बात करना चाहते हैं। तो शिवाजी महाराज को क्रोध आ गया और उन्होंने जैसा कहा वो आपको बातें बताता हूं। उन्होंने ये कहा कि तुम्हारा जो मालिक है वो औरतों की तरह मुंह छुपाकर, जैसा उन्होंने कहा है वो बातें मैं लिख रहा हूं ना, तो किसी भी जेंडर को, किसी लिंग को बुरा मानने की बात नहीं है। मेरा काम है इतिहास बताना, अब इतिहास में जो जैसा है वो तो मुझे बताना ही पड़ेगा। तो उन्होंने ये कहा कि तुम्हारा मालिक जो है वो औरतों की तरह मुंह छुपाकर अंदर बैठ गया है और हम उसकी शर्तें माने, हम मर्द हैं, हम उसकी शर्तों को नहीं मानेंगे। अब जब उसको लगा कि यहां शिवाजी महाराज तो बहुत क्रोध में है, तो उन्होंने कहा मैं आपसे अकेले में कुछ बात करना चाहता हूं। वो जब महाराज की तरफ बढ़ा तो उसने अपनी कटार निकाली, उसने दूत ने, और जैसे ही शिवाजी महाराज की छाती पर वार करने वाला था तो वहां एक मराठा सैनिक ने उसका हाथ काट दिया। जैसे ही हाथ कटा तो हाथ और उसकी कटार दोनों नीचे गिर गए। अब जब ये हाथ कटा तो हाथ से खून की पिचकारी निकली और ये पूरी शिवाजी महाराज की पोशाक उनके चेहरे पर गई और पूरे वो रक्त में लाल हो गए। लेकिन इतनी ही देर में बाकी मराठा सैनिकों ने उस दूत को काट कर और पटक दिया, उसकी हत्या कर दी। सूरत को लूटा गया। लूटने के बाद बहुत सारा, बहुत बड़ी संख्या में खजाना इकट्ठा हो गया। लगभग लगभग तीन हजार बड़ी बड़ी पोटलियां हीरे जवाहरात सोने चांदी की ये इकट्ठी हो गई। इनको घोड़ों पर लादा गया और इनकी सिक्योरिटी के लिए 500-700 अलग से और सैनिक लगाए गए और ये सारा खजाना लेकर शिवाजी महाराज कहां पहुंचे? राजगढ़ पहुंच गए। अब आगे क्या हुआ? आगे जब शिवाजी महाराज यहां से गए, इसके बाद, इसके भी 8-9 दिन बाद जब महाबत खां अपनी सेना लेकर सूरत पहुंचा 17 जनवरी सोलह ईस्वी को, तो इनायत खां अपने किले से बाहर आया। उससे पहले वो बाहर ही निकला, बाहर बिल्कुल नहीं निकला, किले के दरवाजे बंद रखे। तो 17 जनवरी को वो किले से बाहर आया। अब जब वो बाहर आया तो वहां की जो आम जनता थी वो उस पर थूक रही थी, वो उसको गालियां दे रही थी, गोबर फेंक रही थी। तो इनायत खां के साथ में उसका जो बेटा था उसको ये बातें बुरी लग रही थी और उसने भीड़ में तीर छोड़ा कि ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं मेरे पिता के साथ में। तो उस तीर से एक जो बनिया व्यापारी था वो मारा गया। अब इसकी खबर जब औरंगज़ेब को पहुंची तो औरंगज़ेब उस समय लाहौर में था और वो भी तिल मिला गया कि ये क्या हुआ, क्योंकि दो दो अप्रिय घटनाओं की खबर उसके पास पहुंची थी। एक तो हम जानते हैं अप्रैल सोलह ईस्वी में जब शिवाजी महाराज ने शाइस्ता खां की उंगलियां काट दी थी, तो एक तो वो बहुत बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य था, वो खबर पहुंची तो भी वो तिल मिला गया था। और शाइस्ता खां की नियुक्ति पुणे से हटाकर और बंगाल में कर दी गई थी। इसके अलावा अब ये दूसरी ऐसी घटना थी कि सूरत को लूट लिया, वो सूरत जहां से करोड़ों का रेवेन्यू आता था, तो ये तो सीधे बहुत बड़ी आर्थिक चोट थी। तो औरंगज़ेब भयंकर तरीके से तिलमिला गया। और फिर हम आगे जानते हैं कि औरंगज़ेब के द्वारा आमेर के शासक मिर्जा राजा जयसिंह को भेजा गया था। फिर मिर्जा राजा जयसिंह ने संधि करवा दी थी।
औरंगज़ेब और शिवाजी महाराज के मध्य, और मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा दिए गए वचन के कारण ही शिवाजी महाराज आगरा गए थे। लेकिन जब औरंगज़ेब ने आगरा में उनको बंदी बना लिया था तो मिर्जा राजा जयसिंह ने अपने प्राणों का बलिदान देकर और अपने पुत्र राम सिंह के माध्यम से किस प्रकार से शिवाजी महाराज को आगरा के किले से मुक्त करवा लिया। और जब वो आगरा से वापस पहुँचे दक्षिण में, ये सारा मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है सोर्सेज के माध्यम से, तो जब वो वापस पहुँचे फिर से उन्होंने औरंगज़ेब के खिलाफ खुलकर मोर्चा मोर्चा खोल दिया था। तो ये था शिवाजी महाराज के द्वारा सूरत की पहली लूट। बाकी कोई नया विषय देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।